आत्मा हे निर्बुन निरंकार तू करता है जगत का तू सब का आधार कण कण में है बश रहा तेरा रूप अपार तीन काल है सत्य तू मिथ्या है संसार घट घट वासी है प्रभू अविनाशी करतार दयास तेरी हो सभी भव सागर से पार निराकार साकार तू जग के पालन हार है बेंत महिमा तेरी दाता अपरंपार पर्म पिता परमात्मा सब तेरी संतान भला करो सबका प्रभू सबका हो कल्यान भला करो सबका प्रभू सबका हो कल्यान साथ संगर जी प्यार से कहना धान नंकाय जी निराकार ये निराकार संसार में जहां हर एक चीज के अंदर वस्थित यही सच के वो चाहे छोटा सा कत्रा हो या कुछ भी हम इमाजन जो कर सकती है हमारी बुद्धी वो हर एक में बसा हुआ ये इस रूप इसका जो नजर नहीं आता जो दिखाई नहीं देता और फिर भी ये चक्षू जब मिल जाते हैं तो वो ही जो कुछ नहीं नजर आता वो बहुत ही साफ नजर आने लगता है तो कैसे हमने इस रूप में जब निराकार पर मात्मा के दर्शन कर लिए तो फिर और कुछ देखना बाकी नहीं रह जाता क्योंकि हर एक कंड में फिर यहीं बस नजर आता है और फिर वहां ये जो भक्ती भरी यात्रा शुरू होती है वो हर एक की किस तरह एक इंडविज्वल रूप अलग रूप युनीक रूप ले लेती है किसी की प्रेमा भक्ती बन कर वो सामने आती है और किसी के लिए फिर वो एक माया से जुड़ी हुई चीजों कि डिमांज वहां तक ही रह जाती है किसी के लिए फिर हर एक में जहां वो निरा कार देख रहा है हर संत का कहीं पे भी मिल जाना एक अपने आप को रोम रोम से प्रफुलित खुश महसूस करना और किसी ने फिर भी चाहे सत्संग में ही क्यों ना बैठे हो वो एक बार-बार घड़ी देखते रहना कि कब खतम हो कब घर को निकले तो कैसे ये भी बात की ब्रह्म ज्यान तो ये जोली में आया भी तो उसके बाद हमने इसका क्या किया अगर इस निराकार पे विशपाश बनाया तो वो विशपाश किस तरह का बनाया क्या वो एक हर चीज में वाके ही हमें पता है कि ये विश्पाश रखकर कि हमारी भलाई के लिए ही पलपल ये संसार में with every breath that we take वो निराकार ने बहुत ही सुन्दरता से जीवन रचा है या फिर एक उस तरह का विश्पाश कि जब तक चीज़ें एक मेरे मताबिक हैं तब तक अच्छी हैं वरना उसी पल निराकार को कोसने चले कि ऐसा क्यूं हमारी जीवन में घटित हो गया तो किस तरह का विश्पाश है एक अपने उपर भी जब हम बात करते हैं कि एक विश्पाश की तो वो बात कि हम अगर स्कूल के टाइम से ही देखें एक्जाम्स के पहले कैसे टीचर्स भी समझाते बच्छे को कि आपने तो अच्छे से पढ़ाई की है आपने अपने उपर अप पूरा विश्वाश रखना है, कॉन्फिडेंस से एक्जाम्स देना है, चीटिंग नहीं करनी और ऐसी जो एक मोटिवेट करके कि अगर जादा समय अब नहीं बचा, कुछ अगर चाप्टर एक आदा छूट गया है तो उसको अगर नहीं भी कर पाए, तो जितना किया है, उसको अच्छे से कर लो, कि उसके अंदर का जो भी क्वेश्टन हो, वो घलत ना जाए कैसे एक खुद का मनुबल बढ़ाने के लिए और यहाँ सत्संग में तो जैसे माता सविंदर जी महराज ने भी हमें समझाया कि एक confidence से भी evolve हो गई चीज़, जब इस निराकार पे विश्वाश आया, तो फिर वो confidence हुआ फिर एक संसार में पल-पल हम वो भेते ही चले गए, इस प्यार में, इस विश्वाश में तो जहां वो भी बात आती है कि faith can move mountains, कि कैसे एक पहाड जब हम देखते हैं physically होता तो वो चटान बहुत ही उची, बहुत ही मजबूत और कैसे वो फिर विश्वाश की बात कि चाहे physically तो वो पहाड चल कर कहीं जाएगा नहीं, पर फिर वही बात कि जगर मन में विश्वाश है, तो पूरी हर चीज हो सकती है, बशर्ट कि ये भिराकार के आसरे से लिया गया विश्वाश हो अगर हम इस तरह कोई ill intention से, कोई गलत नियत से उस समय विश्वाश करके दातार से की अक्षर जीवन में ऐसे भी रूप इंसानों के देखे हैं, जो खुद अपनी दलील देते हैं कि दातार ये निराकार हमारी हर बात सुनता है, तो अब मैंने चाहा कि एक दूसरा इंसान बरबाद हो जाए, तो ये निरंकार ने, इस पे मेरा पूरा विश्वाश है, निरंकार उसके साथ अच्छा नहीं करेगा, तो अगर ऐसी intentions हम दिल में रखके उसको विश्वाश का नाम दे रहे हैं, तो ये हम अपना गढधा खुद ही खोद रहे हैं, क्योंकि फिर ये नि तो ये राकार एक-एक इनसान से चाहता है, कि हर एक का भला हो, हर कोई जो गलती कर रहा है, कैसे अपनी गलती को सुधार ले, और वही हमारे उपर भी duty, कि हम इस संसार में रहते हैं, तो वही एक खुद के लिए भी जहां अपने दिल दिमाग को साफ रखें, अपनी नियत को साफ रखें, वहीं किसी के लिए भी ये ना मांगी जाए, विशबाश इस चीज़ पे ना किया जाए, कि किसी की बुराई करने के लिए हम अगर एक मजबूती से भी सिमरन करें, तो अगले की बुराई और सिमरन ये फिर एक तलवार में, एक मियान में दो तलवार, वो तो फिर एक व्रास नहीं आएगी, बात वो पॉसिबल नहीं है, तो कैसे हम कई बार किसी के लिए बुरा जब सोचते हैं, तो फिर रिजल्ट चाहे कुछ भी हो, एक थ्रोटिकली तो हम ये भी कह सकते हैं कि फिर बुरा हमारा होगा, पर वो कई बार बुरा ऐसा होता है, ज एक दम दिल भुच साजाता है खुद का, और फिर कुछ भी जहां अच्छा नहीं लगता, और ये unintentionally भी, subconsciously भी, हम हर पल फील करते हैं कि उस समय हम अगर अगर अपने गुस्से को, अपने खयालों को काबू कर लेते, तो ऐसी फीलेंगे बोज बन कर हर पल नहीं जी रहे हो हम पर ये भारी पर नहीं होता, तो कैसे ये जो बात सत्संग में हमेशन सिखाई जाती है, कि पल-पल अपनी नियत को इतना साफ रखो, कि एक सिरफ निराकार, ये purity, ये lightness, ये calmness, इसके इलावा और कोई चीज अपने दिल और दिमाग पर हावी ही ना होने दो, कि खुद में इतनी परिशानी हो, जो फिर चाहे वो एक इनसान के दिमाग पर ऐसे mental illnesses की तरह भी रूप ले लेती है, तो कैसे हमने अपने अंदर और भार हर तरफ इस निराकार के आस्रे और इसके ऊपर एक positively एक विश्वाश रख कर ही आगे बढ़ना है, तब ही ये जीवन सफल हो साथ संगत जी धान नंगाय जी चाहे जीवन सफेन अनगाय जीवन इंदर आ Grenoos एक तू ही निरंकार मैं आसदा भूलन हार तू है दाता बख्षन हार मेरे अब बढ़नाची तार एक तू ही निरंकार प्यान उपढ़े संसार सब्दा बला करो करतार मेरे बंग है बातार तू ही निरंकार एक तू ही निरंकार तू ही तू ही निरंकार एक तू ही निरंकार मेरा डोले ना इत्वार बशो शर्दा भगती प्यार मेरे बंगरा में संता दासतकार तू ही निरंकार तू ही निरंकार एक तू ही निरंकार सब्गुरू माता सुविक्षा सबिंदर कर देवजी महराज कीज निरंकारी राज माता गुरुबच नवतार कीज प्यासे कहे तू ही निरंकार जी अर्मी